ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। This is Sher Putt. ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਨਵੇਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਵੀਡੀਓ ਇੱਕ ਅਜਿਹੇ ਸੂਰਮੇ ਤੇ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਖਾਲ ਆਪਣੀ ਖਾਲ ਲਵਾ ਲਈ, ਜਿਹੜੀ ਮੁਗਲਾਂ ਨੇ ਇੰਨੇ ਤਸੀਹੇ ਦਿੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਨ ਤੋਂ ਲਾਹ ਦਿੱਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪਰਸੈਂਟ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨ ਡੋਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਸਿੱਖੀ ਡੋਲੀ ਨਹੀਂ। ਜੀ ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਇੱਕ ਐਸੇ ਸੂਰਮੇ ਬਾਰੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘੱਟ ਵੱਧ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਏਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਜੈ ਸਿੰਘ। ਪੂਰਾ ਨਾਂ ਤੇ I guess ਕਹਿੰਦੇ ਜੈ ਸਿੰਘ ਖਲੀਕਟ ਕਲਕਟ। ਤੇ ਜੀ ਜੈ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ। जय सिंह जी कौन थे? मैं हिंदी में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे हिंदी व्यूअर्स भी हैं और हमारा जो इतिहास हमसे छुपाया जाता है, कितनी कुर्बानियाँ डली हैं ये सिख कौम ने ना, ये खालसे ने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं ना देश के लिए, वो इतिहास छुपाया जाता है। उसको सामने लेके आना, उन हिडन हीरोज़ को सामने लेके आना, वो मेरा परम कर्तव्य है। फिर अभी कभी खालसे को खालिस्तान कह दिया जाता है, सिखों को खालिस्तानी कह दिया जाता है, ठीक है। आज वही सिख ऑक्सीजन लंगर दे रहे हैं, लोगों की जानें बचा रहे हैं। तो मैं ऐसे महामूर्ख पखंडी बेगैरतों को, दो कौड़ी के सोच रखने वाले गंदे लोगों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि तुम्हें पता नहीं है कि खालसे और जो खालसे का जीवन है ना, वो कैसा था, कैसे हमें सरदारियाँ मिली। स्टार्टिंग में जब खालसा बना उन्होंने कैसे दुख झेले, कैसे स्ट्रगल किए, कैसे वो उन्होंने बंद बंद कटवाए, कैसे खालें उनकी निकाली गई, ठीक है। तो जो तुम लोग बेगैरत और पखंडी बीजेपी और आरएस के दल्ले जो रखते हैं मेरी जूती के नीचे, मेरा बस चले तो सारों को चांदनी चौक में खड़ा करके ना, सारी मेरे पास अंबरजरी अम्बरसरी खुस्सा पड़ा है, ठीक है, चमड़े का प्योर, टिका टिका के पिछवाड़े पे दे धमाधम। तो मेरा वही वीडियो, मेरा जो बेसिकली जो खालसे को खालिस्तान और दुनिया भर के एलिगेशंस लगाते हैं ना सिख कौम पे, उनको ये एक एक मैसेज भी है कि आज गुरुओं के जो गुरु की दाद है ना, गुरुओं के सिख, जो गुरु के सिख हैं, उनकी वजह से ऑक्सीजन लंगर लग रहे हैं। कभी ये वर्ड नहीं सुना होगा ऑक्सीजन लंगर, ठीक है। हॉस्पिटलों ने हाथ खड़े कर दिए, सरकारों ने हाथ खड़े कर दिए, क्या मोदी तो क्या योगी है, ठीक है। तो खालसा क्या है, सिख, सिखों का कितना क्या क्या उनकी क्या क्या हिडन स्टोरीज हैं जो किसी को पता नहीं है। इसीलिए मैंने अब ये एक थोड़ा सा सीरीज स्टार्ट किया जिसमें मैं सिख कौम, खालसा कौम के बारे में बनाऊंगा कि आज खालसे हैं तो वहाँ पे लाल किले पे ना तिरंगा झूल रहा है, ठीक है। तो किसी को कोई वहम या शुबा हो तो मुझे बता दे। खालसे को जो लोग बड़ा नेगेटिव आंखों से देखते हैं या गलत एलिगेशंस लगाते हैं, इस वजह से मैंने अब थोड़ा सा ये वहम क्लियर करने के लिए लोगों को मैं बता रहा हूँ। जो मैं अब back to the topic, Jai Singh ji कौन थे? जय सिंह जी कलीखट mughal majra एक पिंड है, जी हाँ, mughal majra sirhind patiala रोड पे एक गांव है और वहाँ पे उनका जन्म हुआ था। ये उस टाइम में रविदासिया कास्ट को बिलोंग करते थे, जो खलीकट मैंने थोड़ा स्टडी किया, जो रविदास जी जो थे उनको मानते थे। और फिर इनके जो पिताजी थे वो गुरु साहब से ही उन्होंने दाद ली थी अमृत की और सिख बन गए। अब इन्हीं की कहानी है जी, इनके साथ क्या क्या हुआ और इनके परिवार के साथ। ये गुरु साहब के बड़े अच्छे सिख थे। ये वो दौर था, सतारह सौ सत्तावन की बात है, जब अब्दाली के अटैक भारत पे हो रहे थे। अब्दाली ने सत्रह सौ सैंतालीस से सत्रह सौ सतासठ तक आठ अटैक किए भारत पे, और ये वही टाइम था। तो सत्रह सौ सत्तावन की बात है कि इसने अपने बेटे तैमूर शाह को पंजाब का बनाया गवर्नर, जहान शाह को बनाया कमांडर इन चीफ, और जहान शाह और एक जो sirhind था, क्योंकि वो पंजाब का सबसे बड़ा इलाका था और सबसे मेन था sirhind, उसका एक चीफ बनाया जिसका नाम था अब्दुल समद खान। ये था पठान, pashtun. तो जी घटना कुछ इस प्रकार है, एक बार जी ये रास्ते में जा रहे थे mughal majra पिंड में, वहाँ से अब्दुल समद खान और उनका कोतवाल था जिसका नाम था निजामुद्दीन, वो दोनों उसका कोतवाल निजामुद्दीन और अब्दुल समद खान जो पठान sirhind का गवर्नर था, वो दोनों के दोनों थैला लेके जा रहे थे। रास्ते में जय सिंह जी मिले, तो उनका जो कोतवाल था निजामुद्दीन ने जय सिंह जी को बोला, ओए सलाम ठोक नवाब साहब को और इनका जो बोरा उठा के इनके स्थान पे लेके जा, मतलब इनके किले में। तो जय सिंह ने जी ने बोला कि क्या बात हो गई भाई, तुम इतने मतलब एरोगेंट और ये सब क्यों हो रहे हो, इतना एग्रेसिव क्यों हो रहे हो? उसने कहा हमें बकवास नहीं सुननी, चुपचाप ये थैला पकड़ और अब्दुल समद खान जी का जो जहाँ पे वो कह रहे हैं उनके जो कैंप लगे हैं किले, वहाँ पे लेके चल और हमारे साथ चल। उनको वो जैसे ही थैले के पास, क्योंकि पास में ही खड़े थे सब, ना देखा हल्की हल्की स्मेल आ रही है। बाद में पता लगा जी ये थैले में टोबैको है, तंबाकू। अब कहीं ना कहीं सिखों की जो सिगरेट पीन ना पीने का जो सीन है वो यहाँ का भी है कि हम क्या सीन है और सिगरेट ना पीने के पीछे भी क्या क्या लॉजिक्स है। तो उन्होंने फिर पता लगा जी इसमें तो सिगरेट, इसमें तो तंबाकू है। तो उन्होंने सख्त मना कर दिया, मैं ऐसे कैरी नहीं करूँगा, हमारे धर्म में सख्त मनाही है, हम ये सब चीज़ें का हम नहीं कैरी करते, इस चीज़ को हम नहीं मानते और हमें छूना गलत है, हम उसका आ, कह सकते हैं। तो वो वो गुस्सा हो गया कि ये बकवास मत कर, ये लेके चल, ये वो वो है। तो वहाँ पे उसके नवाब के कुत्तों ने, पिल्लों ने पीटना शुरू कर दिया, उनको बंदी बना लिया। वो मासूम थे, भोले थे, और बंदी बना के एक पेड़ के नीचे ले गए। पेड़ के नीचे ले जाने के बाद उन्हें उल्टा लटकाया। उल्टा लटकाने के बाद उनके साथ बहुत बड़ा कुकर्म किया, उनकी खाल उखेड़ी, खाल जो है ना वो उनके तन से नीचे उतारी। वो वाहिगुरु वाहिगुरु बोलते रहे। खाल उखेड़ के उन्हें सर कलम कर दिया और ज़िबा कर दिया, जैसे उसमें बोलते हैं। और क्यों किया? क्योंकि उनके सामने दो शर्तें रखी कि भाई तू ज़्यादा चीख रहा है, चिल्लाने की ज़रूरत नहीं, नवाब है, अब शर्त तेरे को बचना है पनिशमेंट से, तो दो ही ऑप्शन है, एक ही ऑप्शन है सॉरी, इस्लाम कबूल कर ले वरना मौत को प्यारा हो जा, तेरे को दौलत शौहरत सब दे दी जाएगी। उसने मना कर दिया, भाई हम तो एक गुरु को मानते हैं, उससे बड़ा कुछ नहीं है।
शहीद कर दिया। और एट द सेम टाइम उसके पूरे परिवार, उनके माता पिता, उनकी, उनका बेटा, उनकी बहू, सबको शहीद करने का ऑर्डर दे दिया। किसने? अब्दुल समद खान, जो कि Ahmed Shah Abdali ने अपॉइंट किया था उस समय में। और फाइनली उनके पूरे परिवार को शहीद कर दिया गया। और इस सब को देखने के बाद ये सारा सीन हुआ। फिर सिखों ने इसका बदला भी लिया था बाद में, जब बाद में पता लगा पूरा जो mughal majra जो पिंड है, गांव है, उसको तबाह कर दिया था सिखों ने और मुगलों और पठानों को चुन चुन के मारा था। लेकिन फाइनली उन्होंने जो स्टोरी है, स्टोरी बेसिकली मैंने ये बताई है कि उन्होंने अपनी खाल उखड़वा ली, बंद बंद कटवा लिए, पूरा परिवार ख़त्म करवा लिया, माँ बाप, वाइफ, डॉटर इन लॉ, बहू, बेटा खड़क सिंह, लेकिन उन्होंने सिक्खी सिदक नहीं छोड़ा। सिर जाए ते जाए पर मेरा सिक्खी सिदक ना जाए। ठीक है, तो इससे हमें ये मॉरल है कि इंसान के जो इरादे हैं ना, अटल रहने चाहिए, गलत को स्वीकार नहीं करना चाहिए, लड़ना चाहिए, चाहे उसके लिए कुर्बानी क्यों ना होना पड़े। और यही मैं सबसे एक्सपेक्ट करता हूँ कि हमेशा गलत के खिलाफ आवाज़ उठाओ। हुकूमतें बुरी होती हैं, कोई धर्म बुरा नहीं होता, बट हुकूमतें बुरी होती हैं, आवाज़ उठाए। तो उनकी याद में वहाँ पे गुरुद्वारा भी है, sirhind patiala रोड पे, बरन बरन करके वहाँ पे पिंड है, बरा है शायद, मैं गलत प्रोनाउंसिएट कर रहा हूँ। और ये मैं बताना चाह रहा हूँ कि इनके बारे में, Bhai Jai singh जी के बारे में, Bhai Jai singh खली खटके जी के बारे में कोई बताता नहीं कि ये कौन थे। इन्होंने Ahmed Shah Abdali के जो अपॉइंटेड गवर्नर थे उनके आगे उन्होंने सर नहीं झुकाया, तंबाकू को लेने जाने से मना कर दिया, तो उनके साथ क्या-क्या किया गया, उनके परिवार के साथ क्या-क्या किया। तो हमें ऐसे सिखों से सीखना चाहिए, हमें ऐसे लोगों को अपना आदर्श बनाना चाहिए, ताकि हम, वो तो इतने गरीब थे, उनके पास इतना पैसा भी नहीं था, लेकिन इरादे बहुत मजबूत थे। आज हमारे पास सब कुछ है, लेकिन हम डोल जाते हैं, छोटी मोटी बातों में घबरा जाते हैं। शेर बन के जियो। तो खैर गुरु साहब ने खालसे को तो बनाया ही शेर है, कुत्ते बिल्ले गिद्दड़ लक्कड़ बग्गे तो सब नीचे लगा देते हैं खालसे, और लगाते ही रहेंगे। सो जय हिंद जय भारत दोस्तों, ये था मेरा वीडियो Bhai Jai singh जी पे। जय हिंद जय भारत।